Good morning students. Last lecture में मैंने आपको रिलेशन और function के बारे में बताया था। रिलेशन और function को बताने से पहले मैंने आपको बताया था कार्टेशियन प्रोडक्ट। तो होप सो आपने वो डेफिनेशन लर्न कर ली हो, उसके बारे में वो जो क्वेश्चन थे वो प्रैक्टिस कर ली हो। तो वैसे कार्टेशियन प्रोडक्ट में फिर से बताता हूँ होता क्या था। कहता अगर दो सेट्स हैं मेरे पास, नॉन एम्प्टी सेट्स हैं पी क्रॉस क्यू, और उसमें एक ऑर्डर्ड पेयर होता है, उसमें मान लो ए बी है, और उसमें होता क्या था, वो ए एलिमेंट होता था फर्स्ट सेट का और बी एलिमेंट होता था सेकंड सेट का। तो उसी के अकॉर्डिंग हम यहाँ पे उसको बेस रख के, हम कार्टेशियन प्रोडक्ट को बेस रख के हम ये क्वेश्चन करने की कोशिश करते हैं एक्सरसाइज 2.1 का। ए क्रॉस बी आपके पास ऑलरेडी इन्होंने दिया हुआ है, A X A Y order pair B X B Y, find A and B. तो मैंने आपको क्या बोला, कार्टेशियन प्रोडक्ट का जो पहला एलिमेंट होता है वो पहले सेट को बिलोंग करता है, सेकंड एलिमेंट सेकंड को। तो इसके सबसे इनके वेरी फर्स्ट एलिमेंट सबके क्या है ऑर्डर पेयर के, ए बी है तो ए बी है, लेकिन दो दो बार रिपीट हो रहा है। अब हम जब रोस्टर फॉर्म में लिखेंगे तो सिंगल बार एक ही बार लिखते हैं ना, रिपीट नहीं होता। तो सेट ए के एलिमेंट्स क्या हो गए, A B. Similarly set B के एलिमेंट्स, जो सेकंड एलिमेंट होता है वो सेट बी के एलिमेंट होंगे। यहाँ का सेकंड एलिमेंट एक्स है, यहाँ का वाई है, फिर एक्स वाई, बट रिपीट नहीं होंगे इसलिए एक सिंगल बारी लिख देंगे। रोस्टर फॉर्म है ना, तो B is equal to X Y, तो समझ गए ए के एलिमेंट आगे ए बी, बी के एलिमेंट आगे एक्स वाई, यही तो चाहिए था। फिर क्वेश्चन नंबर सेवन देखना, सेट ए बी गिवन है, set B, set C, set D. हमें वेरीफाई करना है A cross B intersection C is equal to A cross B intersection A cross C. सबसे पहले मैं करूंगा बी इंटरसेक्शन सी। बी और सी में कॉमन एलिमेंट वन टू थ्री फोर या फाइव सिक्स, कोई भी कॉमन एलिमेंट नहीं है तो क्या आ गया फाइव। और A cross B intersection C, मैंने आपको बताया था ए इंटू किसी भी सेट को मैं फाइव से मल्टीप्लाई करूंगा ना तो वापस वो आएगा फाइव। तो A cross B intersection C क्या था फाइव, तो ए क्रॉस फाइव वापस क्या आ गया फाइव, ये आपका हो गया एल एच एस। अब हम करेंगे Cartesian product A cross B, तो ये लो A cross B, A B, तो ए क्रॉस बी करके ये हमारे सारे क्या आए ऑर्डर पेयर। फिर हम करेंगे ए क्रॉस सी, ए ये है सी ये, दोबारा लिख रहा हूँ यहाँ पे ए सी। तो आगे जैसे कल आपको बताया था कार्टेशियन प्रोडक्ट कैसे करते हैं। अब मेरे को ना A cross B intersection A cross C, इनमें से इन दोनों में से ना मेरे को चाहिए कॉमन ऑर्डर्ड पेयर। यहाँ आपको दिख रहा है वन फाइव, मुझे इसमें कहीं वन फाइव नहीं दिख रहा है। वन सिक्स वो भी नहीं है क्योंकि फोर तक ही एलिमेंट है। Two five, two two, two three, two four नहीं है। टू सिक्स मीन्स इनमें से कोई भी एलिमेंट, कोई भी ऑर्डर्ड पेयर कॉमन नहीं है। तो मैंने क्या कर दिया, जब कॉमन नहीं होता तो आगे क्या लिख देते हैं फाइव, तो hence verified which is equal to L H S.
तो ये इसका question number five important question है। इसके अकॉर्डिंग एक और दूसरी सिमिलर एक एग्जांपल होगा क्वेश्चन नंबर फाइव की तरह। लेकिन सबसे पहले चलो क्वेश्चन नंबर फाइव देखते हैं। इसमें सेट ए है जिसमें एलिमेंट्स है माइनस वन और वन। हमें इसका चाहिए triple product, triplet, A cross A cross A. तो A cross A cross A करने के सबसे पहले मैं ए क्रॉस ए ही तो निकाल लूँ दो। ए एलिमेंट, ए के element minus one into one, दूसरा वो भी तो ए ही है, उसके भी एलिमेंट सेम ही होंगे। इनका कार्टेशियन प्रोडक्ट किया, ये इसके आए ऑर्डर पेयर। फिर मेरे को लेकिन चाहिए क्या, A cross A into A, तो ये ए क्रॉस ए तो मैंने ऑलरेडी फाइंड कर लिया। फिर इसको माइनस वन और वन से, फिर इस माइनस वन को पहले सबसे मल्टीप्लाई, फिर प्लस वन को तो वापस आ गया ये है वही है कार्टेशियन प्रोडक्ट। फर्स्ट एलिमेंट को फर्स्ट से, सेकंड एलिमेंट को सेकंड से, ऐसे ही करेंगे। फिर उसके बाद है क्वेश्चन नंबर नाइन, उसके जो क्वेश्चन नंबर सेवन तो मैंने करवा दिया, एट आप खुद करोगे। क्वेश्चन नंबर नाइन देखना, कहता है number of elements in A cross A, total number of elements in A cross A में कितने हैं सेट में, उसमें है नाइन एलिमेंट्स, वो जिसके ऑलरेडी दो ऑर्डर पेयर उसने दे दिए हैं, ठीक है। कहता find set A and remaining elements. सबसे पहले सेट ए में एलिमेंट्स क्या क्या होंगे, यहाँ पे देखो बात किसकी चल रही है, ऑर्डर पेयर में है क्या, एक माइनस वन है, एक जीरो है, जीरो है, वन, तो सेट ए में सिर्फ यही एलिमेंट्स होंगे। मुझे चाहिए ए क्रॉस ए, तो ए इंटू ए ये लो, वापस फिर से माइनस वन को पहले माइनस वन से, फिर minus one into zero, minus one into one हो गया, फिर zero into minus one, zero into zero, zero into one हो गया, उसके बाद फिर one into minus one, one into zero, ठीक है, फिर वन इंटू वन, तो ये आपके आ गए सारे ऑर्डर पेयर यहीं पे ही। तो ये था इसका क्वेश्चन नाइन। तो ये आप एक्सेस हो कर लो, आप ये तो होगी इसकी एक, एक दो, दो क्वेश्चन और हैं, ठीक है, वो आपको खुद करने हैं, वो मैंने छोड़ दिए। बिल्कुल सिमिलर है क्वेश्चन नंबर थ्री और क्वेश्चन नंबर एट, बिल्कुल ईजी है, वो आप खुद करोगे। कल हम इसकी रिलेशन की और फंक्शंस की बात करेंगे, ठीक है, दैट्स ऑल.